Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपना redemption of debenture chapter start करेंगे जो कि न्यू सेशन के हिसाब से है। पहले वाले में काफ़ी सारे चेंजेस है गाइस, तो अब इस वीडियो में हम वो सारे चेंजेस को कवर करेंगे। सो गाइस सबसे पहले redemption of debenture में हम इसका मीनिंग समझेंगे कि redemption of debenture का मतलब क्या होता है। सो, अगर आप चैनल पर पहली बार मेरे साथ जुड़ रहे हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आपको पता है मैं क्या कहने वाली हूँ। जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए फॉर न्यू मोर वीडियोस। और आप अपने डाउट इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey, वहां पर पूछ सकते हो Accounts बिजनेस इको से रिलेटेड। तो सबसे पहले redemption of debenture का क्या मतलब होता है? रिडेम्पशन का मतलब होता है गाइस रीपेमेंट करना, किसकी? डिबेंचर्स की। तो जब कंपनी मार्केट में आई थी और उसने डिबेंचर्स बेचे थे तो लोगों से पैसे ले लिए थे डिबेंचर के बदले में, लेकिन वो डिबेंचर के बदले में जो पैसे लिए थे वो एक पर्टिकुलर टाइम के लिए लिए थे, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल। और जब वो समय पूरा हो जाता है तो कंपनी को उन डिबेंचर होल्डर्स को पैसा चुकाना होता है। That is called redemption of debenture, यानी कि discharging the liability of a debenture. तो जो भी उनकी लायबिलिटी थी डिबेंचर को लेकर, अब उन डिबेंचर होल्डर्स को उनका पैसा देना है। That is called redemption of debenture. ठीक है, अब इतना आसान नहीं होता उन लोगों को उनका पैसा दे देना। क्यों आसान नहीं है? क्योंकि इसके ऊपर कंपनीज एक्ट 2013 के अकॉर्डिंग काफ़ी रूल्स एंड रेगुलेशन कंपनी को फेस करनी पड़ती है, जिसमें सबसे पहले रूल एंड रेगुलेशन में आता है आपका डीआरआर, जिसे बोलते हैं हम debenture redemption reserve. क्या बोलते हैं? Debenture redemption reserve, यानी कि डिबेंचर के रिडेम्पशन के लिए हमने एक रिजर्व बनाया। दूसरी चीज होती है डिबेंचर रिडेम्पशन इन्वेस्टमेंट, यानी कि डिबेंचर के रिडेम्पशन के लिए हमने एक इन्वेस्टमेंट भी करी। तो दो चीजें होती हैं, ठीक है। इस समय पर जो रेट चल रहा है, रिजर्व हमें टेन परसेंट बनाना होता है ऑफ फेस वैल्यू या nominal value of outstanding debenture का, जो कि मैं प्रैक्टिकली आपको बताऊंगी कि किस अमाउंट में बनता है। डीआरआई का जो रेट है गाइस वो है fifteen percent of the outstanding debenture of current year. तो ये जो लैंग्वेज है ना, ये मैं आपको अभी समझाऊंगी, लेकिन सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको एक तो रेट बता रही हूँ जो कि debenture redemption reserve का टेन परसेंट है एंड डीआरआई जो है वो फिफ्टीन परसेंट है। ठीक है, अब सबसे जो महत्वपूर्ण या इम्पोर्टेंट चीज़ है गाइस वो क्या है कि क्वेश्चन में हम स्टार्टिंग में ही गलती कर बैठते हैं। ऐसा क्यों? क्योंकि हमें क्वेश्चन में हमें आदत है क्वेश्चन को सॉल्व करने की, ज़्यादा पढ़ने की आदत नहीं होती, तो हम कंपनी के नामों को देखते ही नहीं है और हम सॉल्व करने लग जाते हैं। अच्छा डीआरआर बनाना है, अच्छा डीआरआई बनाना है, वो तो हमें पता है हम बना देंगे, लेकिन हमारा क्वेश्चन वही गलत हो जाता है क्योंकि कुछ कंपनीज हैं जिन्हें बनाने की ज़रूरत नहीं होती, तो उस केस में वो आपको कंफ्यूज करेंगे कि बताओ डीआरआर कितना बनाना है, डीआरआई कितना बनाना है। तो सबसे पहले ऐसी कौन सी कंपनीज हैं कौन से इंस्टीट्यूशंस है जिन्हें ये बनाने की नीड नहीं है? तो सबसे पहले all India financial institutions regulated by RBI, उन्हें ना डीआरआर बनाने की जरूरत ना डीआरआई बनाने की जरूरत। किसे नहीं बनाने की जरूरत guys? All India financial institution regulated by RBI. अगर आपका क्वेश्चन ये इसी से स्टार्ट हो रहा है कि भैया ये वाला इंस्टीट्यूशन है, तो हमें ना डीआरआर बनाना ना ही डीआरआई बनाना है। सेकेंड है हमारी बैंकिंग कंपनी। बैंकिंग कंपनी चाहे वो पब्लिकली हो या प्राइवेट उसने डिबेंचर इशू करे, पब्लिकली करे हैं या फिर प्राइवेट उसने डिबेंचर इशू करे हैं, तो बैंकिंग कंपनीज को भी डीआरआर और डीआरआई दोनों बनाना नहीं पड़ता। इसके बाद other financial institution with the meaning of section 272 of किसका, कंपनीज एक्ट 2013। तो अगर कोई और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है उन्हें भी नहीं बनाना। तो मैं इसका अगर होलसम बताऊं तो जो भी रिलेटेड फाइनेंशियल से रिलेटेड अगर कोई कंपनी है उन्हें बनाने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद हम बात करते हैं गाइज लिस्टेड कंपनी की, चाहे उन्होंने पब्लिकली या प्राइवेटली कैसे भी प्लेस करे हो, other than all India financial institution से हटकर और बैंकिंग से हटकर कौन से हो सकते हैं? नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी जो कि आरबीआई के अंडर आती है, आरबीआई एक्ट 1934 के अंदर सेक्शन भी लिखा है 45 1A। इन्हें सिर्फ डीआरआई बनाना है, डीआरआर नहीं बनाना। यानी कि इसको शॉर्ट फॉर्म में हम क्या बोलते हैं, NBFC, non banking finance company को सिर्फ क्या बनाना होता है गाइस, जो कि आपको देखना है अगर लिस्टेड है, ठीक है। अभी मैं इसका शॉर्ट वर्जन बताऊंगी जैसे आप बहुत आसानी से याद कर सकते हो इसे। दूसरा होता है हमारा housing finance company with national housing bank, ठीक है, तो उन्हें भी सिर्फ डीआरआई बनाना है। अदर लिस्टेड कंपनी, उन्हें भी सिर्फ डीआरआई बनाना है। तो मैं अगर आपको एक सिंपल भाषा में बोलूं, आप चेक करोगे लिस्टेड कंपनी है, लिस्टेड कंपनी है, लिस्टेड कंपनी में वो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी हो, हाउसिंग हो या कोई सी भी लिस्टेड कंपनी होगी, तो वो सिर्फ डीआरआई बनाएंगी, डीआरआर नहीं बनाएंगी। तो अगर आप क्वेश्चन पढ़ोगे उसमें लिखा होगा this is the listed company, तो डीआरआई बनाना है, डीआरआर नहीं बनाना, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं गाइस, थोड़ा सा गला खराब है मेरा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं अनलिस्टेड कंपनी की तरफ। अनलिस्टेड कंपनी जो कि अगेन ये नहीं होनी चाहिए। इनके अलावा अगर हमारी non banking finance company unlisted company है, housing finance company unlisted company है, तो अगर ये दो कंपनी नॉन बैंकिंग जिसे हम एनबीएफसी बोलते हैं या हाउसिंग फाइनेंस कंपनी जिसे हम एचएफसी बोलते हैं, ये दोनों कोई भी अगर अनलिस्टेड कंपनी है, ये दोनों, ठीक है, नहीं बनाना, कुछ भी नहीं बनाना, ना डीआरआर ना डीआरआई।
बनाना किसे है यार फिर? तो सिंपल सी बात आपको जो याद रखनी है कि कंपनी आपकी अनलिस्टेड होनी चाहिए। अनलिस्टेड अगर कंपनी होगी वही सिर्फ दोनों चीज़ें बनाएगी। कौन सी? अगर मैं शॉर्ट फॉर्म में बोलूँ, अनलिस्टेड जो कंपनी होगी वही सिर्फ डीआरआर और डीआरआई बनाएगी। बस उसके आगे नॉन लिखा होना चाहिए, non, non banking finance company, non housing finance company. अगर वो नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी होगी, हाउसिंग होगी, नॉन नहीं लिखा तो कुछ नहीं करना। तो यानी कि आपको पहली चीज क्या चेक करनी है, अनलिस्टेड कंपनी होनी चाहिए और उसके आगे नॉन लिखा होना चाहिए, अनलिस्टेड नॉन। और अगर लिस्टेड है तो सिर्फ डीआरआई बनाना है, लिस्टेड है तो सिर्फ डीआरआई बनेगा। ये चीज़ ध्यान में रखनी है, अदरवाइज फुल क्वेश्चन गलत हो जाता है, सब कुछ आता हुआ भी गलत हो जाता है। तो मैं वो चीज़ इसीलिए आपको सबसे पहले क्लियर कर रही हूँ कि इस चीज़ का ध्यान रखना है। पहली चीज़ अनलिस्टेड होनी चाहिए, दूसरा उसके आगे नॉन लिखा होना चाहिए, फिर नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी या फिर हाउसिंग फाइनेंस कंपनी। तो आप तभी क्वेश्चन को कंटिन्यू करोगे, डीआरआर बनाओगे और डीआरआई बनाओगे। ये करने के बाद गाइज अब जो मेन चीज़ आती है कि हमारे पास कितने तरीके हैं, कौन से सोर्सेज हैं जिनसे हम रिडेम्पशन कर सकते हैं, ठीक है। तो अब उसे स्टार्ट करती हूँ। सो गाइज अब हम पढ़ेंगे कौन सी इंपॉर्टेंट टर्म्स है जो हमें रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर के समय पर ध्यान रखनी चाहिए, कौन सी इंपॉर्टेंट और सारी चीज़ें होती हैं जब हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहला है कि जो सोर्सेज है, sources of redemption of debenture, यानी कि पैसा कहाँ से आना है। अगर आप रिडेम्पशन कर रहे हो आउट ऑफ कैपिटल, तो आउट ऑफ कैपिटल का मतलब है आप अपनी तरफ से पैसा लगा रहे हो, तो ऐसे केस में हमें डीआरआर बनाने की ज़रूरत नहीं होती, ठीक है। तो अगर उसमें लिखा आ जाता है कि आउट ऑफ कैपिटल आप ये कर रहे हो तो आपको डीआरआर नहीं बनाना। सेकंड है आउट ऑफ प्रॉफिट। अगर आप प्रॉफिट में से पैसा निकाल रहे हो और आप out of profit redemption of debenture कर रहे हो तो एक बात ध्यान रखनी है कि हंड्रेड प्लस हंड्रेड परसेंट प्रॉफिट में से ही पैसा डीआरआर में जाएगा। यानी कि अगर मेरे को 20 लाख रुपए के डिबेंचर्स को पैसा देना है तो 20 लाख रुपए मेरे पूरे के पूरे प्रॉफिट में से निकलने चाहिए। यानी कि मेरे पास इतना पूरा का पूरा प्रॉफिट इतना होना चाहिए कि मेरे पूरे डिबेंचर रिडीम हो जाए। 50 लाख का अमाउंट है डिबेंचर होल्डर को देना, तो 50 लाख अगर प्रॉफिट में से है तो हमें पूरा का पूरा 50 लाख रुपए कहाँ से आएगा, प्रॉफिट में से। लेकिन अगर इन दोनों का मिला जुला है, कैपिटल एंड प्रॉफिट है, तो हमें जो मैंने आपको बताया था 10% वाला, उस हिसाब से हम कर सकते हैं कि 10% तो हमें जाना है किसमें, डीआरआर में। तो वो क-, किस केस में होता है, out of capital and out of profit. अब आप बोलोगे ये हमें कैसे पता चलेगा, तो अगर क्वेश्चन में आउट ऑफ प्रॉफिट लिखा आ जाता है तो हम जनरली 100% अमाउंट ट्रांसफर करते हैं। अगर कुछ मेंशन नहीं है तो हम उसे ये वाला केस मानते हैं और हम डीआरआर को निकालते हैं, यानी कि फाइंड आउट करते हैं, ठीक है। दूसरी चीज़ होती है गाइस टाइम की, यानी कि ये कब अमाउंट निकालना होता है, डीआरआर का पैसा कब निकालना है, ये तो पता चल गया 10% ये होता है 15%, लेकिन कब, तो अगर आपके डिबेंचर नेक्स्ट ईयर रिडीम होने हैं, नेक्स्ट ईयर आपने उसका पैसा देना है, तो उससे पहले के 31 मार्च को, यानी कि अगर मैंने 2020 फरवरी में पैसा चुकाना है या 31 मार्च 2020 को पैसा चुकाना है, तो 2020 से पहले वाला 31 मार्च कब आया होगा? 2019 31 मार्च, तब मेरा डीआरआर बन जाना चाहिए, ठीक है। तो उससे पहले जो भी 31 मार्च पड़ेगा आपको उस समय पर डीआरआर बनाना है। अगर बात करें डीआरआई की, तो डीआरआई 30 अप्रैल से पहले पहले बनता है, जिस भी साल आपने अगर अपने डिबेंचर होल्डर को पैसा देना है। तो अगर आपने 31 मार्च 2020 में पैसा बोला है देने की, तो उससे पहले अप्रैल कब आया था? तो आप बोलोगे 31 मार्च 2020 से पहले अप्रैल आया था, अप्रैल 2019 में आया था। तो वो बोलते हैं कि 30 अप्रैल को या फिर इससे पहले, तो जनरली अगर हमें क्वेश्चन में कुछ मेंशन नहीं होता तो हम 1 अप्रैल मानते हैं, अदरवाइज उन्होंने बोला है 1 से 30 अप्रैल के बीच में हमें कर लेना है, यानी कि डीआरआई इन्वेस्टमेंट कर देनी है। तो मेन चीज़ क्या है, जब आपके डिबेंचर ड्यू हो रहे हैं उससे पहले के 31 मार्च में आपका डीआरआर बन जाना चाहिए और उससे पहले के अप्रैल में आपका डीआरआई बन जाना चाहिए। अदरवाइज ये क्वेश्चन में खुद ही डेट बोल देते हैं कि इस दिन हमने डीआरआर का पैसा दिया, इस दिन हमने डीआरआई की इन्वेस्टमेंट करी, तो, तो हमारा क्वेश्चन आराम से इजीली हो जाता है कि डेट उन्होंने ही दे दी। अगर नहीं देते तो आप ये कंसेप्ट यूज़ कर सकते हो। उसके बाद आता है अमाउंट, जो कि मेन इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि कितने अमाउंट का हमें 10% या कितने अमाउंट का हमें 15% लेना होता है। तो गाइस ये जो अमाउंट का कंसेप्ट है, ठीक है, ये टोटली डिपेंड करता है आपके मेथड पे। मेथड यानी कि दो तरीके से हमें रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर करना होता है, हालांकि चार मेथड है बट cbse ने सिर्फ दो दे रखे हैं। पहला लमसम ऑन मैच्योरिटी, यानी कि इकट्ठा पैसा दे देना, मेरे 15 लाख के डिबेंचर से 15 लाख का पैसा मैं इकट्ठा दे रही हूँ, तो आप क्या करोगे, लमसम के केस में 10% भी 15 लाख का होगा और 15% भी 15 लाख का होगा, ठीक है। कब? जब हम लमसम पेमेंट देते हैं। लेकिन अगर ऐसा हो जाए कि instalment by draw of allot, draw of allot में क्या होता है कि इंस्टॉलमेंट आप करते हो कि 15 लाख में पहले हम 6 लाख का पैसा दे देते हैं, फिर हम कितना 9 लाख डिबेंचर का पैसा देते हैं, तो 9 6 कितना हो गया 15 लाख। तो उन्होंने बोला पहले साल में हम 6 लाख डिबेंचर का देंगे और अगले साल हम 9 लाख का देंगे, तो यानी कि पहले साल सिर्फ 6 लाख डिबेंचर का पैसा जाएगा और अगले साल 9 लाख डिबेंचर का पैसा जाएगा, और इस तरीके से हम 15 लाख की अपना रिडेम्पशन ऑफ डिबेंचर कर देंगे, ठीक है। ऐसे केस में डीआरआर जो बनता है वो तो देखो 15 लाख पर ही बनता है, यानी कि आपकी nominal value of outstanding debenture यानी कि फेस वैल्यू तो वो 15 लाख है, लेकिन डीआरआई करंट आउटस्टैंडिंग पर बनता है। तो फर्स्ट ईयर जो डीआरआई बनेगा वो छः लाख का पंद्रह परसेंट बनेगा और सेकेंड ईयर नौ लाख का पंद्रह परसेंट बनेगा। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कब, जब ड्रॉ ऑफ लॉट्स होगा। लेकिन अगर इकट्ठा पैसा दे रहे हैं तो तो कोई टेंशन ही नहीं है, आप सेम अमाउंट का टेन परसेंट एंड फिफ्टीन परसेंट कर सकते हो। लेकिन अगर अमाउंट अलग है, इंस्टॉलमेंट में है, तो डीआरआर वन टाइम आपने इसका बना दिया, लेकिन डीआरआई जो बनेगा वो जितना आउटस्टैंडिंग करंट ईयर का होगा उस पर बनेगा। ये चीज़ ध्यान रखनी है। डीआरआर के लिए हम नॉमिनल वर्ड यूज करते हैं, आउटस्टैंडिंग डिबेंचर यानी कि टोटल फेस वैल्यू, जबकि डीआरआई के लिए हम करंट आउटस्टैंडिंग यूज करते हैं। तो उसके तरीके से हमें सॉल्व करना है। अब गाइज ये थे बेसिक कंसेप्ट। अभी इस वीडियो में मैंने केस, अ, वो नहीं कराई जर्नल एंट्री, वो नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्योंकि काफ़ी सारे कंसेप्ट है, अदरवाइज वीडियो बहुत ज़्यादा लेंथी हो जाएगी। तो नेक्स्ट वीडियो में सिर्फ हम जर्नल एंट्री समझेंगे कि कहाँ से पैसा आता है, कैसे आता है, क्या एंट्रीज पास करी जाती है। सो आई होप गाइज ये जो बेसिक कंसेप्ट है ये आपको समझ आए होंगे, लेकिन अगर फिर भी कोई मन में डाउट है तो आप पूछ सकते हो। इंस्टाग्राम पर आईडी है Tabitamassey. Thank you.